मच्छों से बचने के लिए मार्किट में कई सारे ओप्शन आवलेबल हैं जिनमें से ज़्यादातर हजारडस केमिकल से बने हुए होते हैं और ये फ्रेक्रेंसिस लिक्वीड की फोर्म में, ओइन्मेंट की फोर्म में या फिर धुएं की फोर्म में हम घड़ों में इस्तेमाल करते हैं जो मच्छों के लिए हार्मफुल हैं या नहीं हैं पर हुमन के लिए अवश्य ही हार्मफुल हैं ये कई परकार की बीमारी, कैंसर, अस्थमा और जो पेशेंट ऐलर्जिक होते हैं उनमें allergy cause करते हैं especially छोटे बच्चों में इनका खत्रा बहुत ज़ादा बढ़ जाता है हम already एक chemical world में जी रहे हैं जहां पे हमारे सुबह की शुरुवात toothpaste मुँ में डालते ही chemical से होती है और रात में हमारा कोस्मेटिक से लगा कर साबून, it and everything made of chemicals तो हम दिन पर इतने chemical यूज़ करते हैं वहीं पर mosquito replant के नाम पर भी हम अपने घरों में chemicals का यूज़ करते हैं जो हमारी बोड़ी में accumulate होकर abnormalities पैदा करते हैं उसमें low immunity और स्वास्थे से जुड़ी हुई कई सारे गंबीर समस्याए उत्पन हो जाती है आज जानेंगे ऐसी herbal remedies के बारे में जिने आप आसानी से घर पर बना सकते हो और मच्छरों को इन से आसानी से दूर रख सकते हो दोस्तों मच्छरों की लगबग 3500 से ज़्यादा species पाई जाती है इन में से कुछ percent species ही पैथोजनिक हैं जादा तर इंडिया में पाई जाते हैं और ये दोनों डेंगू और मलेरिया कर्मशे फैलाते हैं इन मच्छों से बचने के लिए आपको especially दिन में मच्छों की बाइट का धियान अखना है क्योंकि जादा तर पैथोजनिक जो strain है especially eddies यानि जो डेंगू फैलाता है वो दिन में आपको काड़ती है तो दिन में आपको मच्छों की बाइट को किसी भी हाल में रोकना है मॉस्किटो बाइट को रोकने के लिए हम घर पर ही तयार करेंगे एक herbal skin oil जो आपकी skin के लिए भी खाफी अच्छा रहेगा और आपकी दूसरी skin संबंदी बिमारे जैसे acne, pimples, blimshies आदी को भी खम करेगा तो आईए जानते हैं simple sir remedy इसके लिए आपको कोई भी edible cooking oil, mustard oil या कोई दूसरा oil जो आप kitchen में इस्तेमाल करते हैं वो ले लेना है इसके लिए हमें लेना है 100 ml oil cooking oil और one handful नीम की पत्या जो की कच्चिया हरी होंगी इसके साथ आपको लेनी है camphor यानि कपूर की 2-3 गोलियां जिने आपको बारीक पीस लेना है आप इन तीनों ingredient को आपस में लेकर 15 मिनट तक 100 degree centigrade पर गरम करोगी oil का color जैसे ही light green हो जाएगा आप इसे नीचे उतार लेंगे और ठंडा होने के लिए overnight रख देंगे ठंडा होने के बाद आप इसे next day अपने desirable bottle में fill कर सकते हो और आप इसे skin पर directly apply कर सकते हैं ये बचे और women's के लिए completely safe है especially जो लोग allergic हैं उनकी skin के लिए भी ये काफी safe है इसके लावा ये आपको mosquito के ades या anaphylis हर प्रकार के mosquito की bite से बचाएगा आप इसे day night कभी भी लगा सकते हैं और ये चिप चिपा बिलकुल नहीं होने वाला है in fact it will work as a toner and a skin moisturizer तो आप इसे जरूर इस्तेमाल करेंगे क्योंकि ये completely safe है और साधी साथ best herbal mosquito plant है अब बात करते हैं घरों के corner में छुपे हुए मचरों को बाहर निकालनेगी दोस्तो इसके लिए दो टाक्निक का हम इस्तेमाल कर सकते हैं इसमें first of all we will use fumigation fumigation यानि की धुआ करने के लिए आपको eucalyptis के पत्ते लेने हैं eucalyptis के पत्ते आपको कहीं भी जंगल में मिल जाएंगे अगर नहीं मिलते हैं तो आप नीम के सुखे हुए पत्ते भी इसके जगाल कर सकते Fumigation यानि दुवा करने के लिए आपको Eucalyptis के पत्ते लेने हैं, गीले ही लेने हैं और इसके बीच में आपको कपूर की जलती हुई दो गोल्या डालनी है Eucalyptis के पत्ते बहुत ज़्यादा Inflammable होते हैं और ये गीले ही आग पकड़ लेते हैं इनसे जो धुवा निकलता है उससे आपके घरों में छुपे हुए मचर भाग जाएंगे और ये धुवा भी आपके लिए हजार्डस नहीं होगा, सेफ है तो आप इस तरीके से अपने घरों के कॉर्णर में छुपे हुए मचरों को भगा सकते हैं, अब बात करती हैं तीसरी टाक्निक की मचरों में कारबन डायकसाइड को सैंस करने की बहुत जादा पावरफूल कापैसिटी होती है, तो इसलिए हुमन बोडी को स्मयल कर पाते हैं अगर आप बार बार बात करते हैं, यह scientifically proof हो चुका है, अगर आप सरी की सफाई का special ध्यान डगते हैं, तो मचरों की बाइट कम हो जाती है, इसलिए आप गर्मियों में दो से तीन बार बात करेंगे, तो मचरों की बाइटिंग कम हो जाएगी So there is no doubt mosquito are the most dangerous animal on this planet and it's killing thousand people per year by spreading the infectious diseases and this graph increasing as the global warming on alarming condition, so we should be aware about the mosquito biting and mosquito bone diseases, just simple awareness and spreading the knowledge about the mosquito bite can save the thousands of lives, that is the main message of this video. If you found the video useful, please don't forget to subscribe and hit the bell icon of our channel, have a nice day, bye bye.